नमस्कार, कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार का प्रश्न पाँच हम करने जा रहे हैं। हम करने जा रहे हैं इसका एफ भाग, जो कि है इक्यासी और सोलह। हमें देखना है कि ये दोनों संख्याएं सहअभाज्य हैं या नहीं हैं। तो आइए देखते हैं। हम एक तरफ लिखेंगे इक्यासी और एक तरफ लिखेंगे सोलह और हम इनका निकालेंगे गुणनखंड। तो देखिए इक्यासी आएगा एक के पहाड़े में, एक गुना इक्यासी, दो के पहाड़े में यह नहीं आता, तीन के पहाड़े में जाता है सताईस या इक्यासी, चार के पहाड़े में नहीं जाता, पाँच के पहाड़े में, छः सात आठ के पहाड़े में भी नहीं जाता, नौ के पहाड़े में जाता है, नौ नाए इक्यासी। इसके इन छः के अलावा और किसी भी पहाड़े में इक्यासी नहीं आता है बच्चों। इसी प्रकार से सोलह, सोलह देखिए एक गुना सोलह सोलह, दो गुना आठ सोलह और चार चौके सोलह। इसके अलावा सोलह और किसी पहाड़े में नहीं आता है। तो आइए सबसे पहले हम लिखते हैं इक्यासी के गुणनखंड। तो इक्यासी के गुणनखंड है एक तीन नौ नौ ये लिख लिया, सताईस और इक्यासी। इसी प्रकार से हम लिखेंगे सोलह के गुणनखंड। सोलह के गुणनखंड है देखिए एक दो चार आठ और सोलह। अब हमें बच्चों लिखने हैं सार्वगुणनखंड। अब हमें लिखने हैं सार्वगुणनखंड और सार्वगुणनखंड में देखिए यहाँ भी एक है, यहाँ भी एक है, तो ये एक यहाँ लिख लिया, यहाँ तीन है, यहाँ नहीं है, यहाँ नौ है, यहाँ नहीं है, यहाँ सताईस है, नीचे नहीं है, यहाँ इक्यासी है, नीचे नहीं है, नीचे दो है, ऊपर नहीं है, नीचे चार है, देखिए ऊपर नहीं है, नीचे आठ है, ऊपर नहीं है, नीचे सोलह है, वह भी ऊपर नहीं है। तो हमने देखा एक के अलावा और कोई भी संख्या ऐसी नहीं है जो ऊपर भी हो और नीचे भी हो, यानी एक के अलावा कोई भी सार्वगुणनखंड नहीं आया। तो हमें पता है जब ऐसी संख्याएं हों जिनका सार्वगुणनखंड में एक ही सबसे बड़ा हो, उससे बड़ा कोई ना हो, तो ऐसी संख्याएं क्या कहलाती हैं? सह अभाज्य संख्याएं। इसका मतलब इक्यासी और सोलह सह अभाज्य संख्याएं हैं। यही हमें निकालना था कि ये सहभाज्य हैं या नहीं हैं, तो हमने ज्ञात किया कि इक्यासी और सोलह सहभाज्य संख्याएं हैं। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो और यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।